किसानों ने।
किसानों ने एक बार फिर दिल्ली घेराव की तैयारी कर ली है। पंजाब, हरियाणा के साथ ही कई और राज्यों के किसान दिल्ली कूच की तैयारी कर रहे हैं। इस किसान आंदोलन का पैटर्न 2020 से 21 में हुए किसान आंदोलन से काफी मिलता जुलता है। पिछली बार की तरह ही अलग अलग राज्यों में किसान इस आंदोलन में शामिल होने वाले हैं। इस बार भी किसान अपने साथ ट्रैक्टर, ट्रॉली और राशन भी लेकर आने वाले हैं। यानी पिछली बार की तरह इस बार किसानों का प्लान लंबे समय तक दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर धरना देने का है। हालाँकि इस आंदोलन को पिछली बार की तरह सभी किसान संगठनों का समर्थन प्राप्त नहीं है। ये किसान आंदोलन संयुक्त किसान मोर्चे के बैनर तले नहीं हो रहा है। इसे अलग अलग किसान संगठन मिलकर आयोजित कर रहे हैं। किसानों की मांगों को लेकर सरकार के साथ कई बैठकें हो चुकी हैं, लेकिन फाइनल सहमति नहीं बन पा रही है। गौरतलब है कि किसानों ने एक बार फिर अपनी मांगों को लेकर मैदान में उतरने की तैयारी कर ली है। किसानों के दो बड़े संगठनों, संयुक्त किसान मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा ने अपनी मांगों को लेकर 13 फरवरी को दिल्ली कूच का नारा दिया है। वहीं संयुक्त किसान मोर्चा ने 16 फरवरी को एक दिन का ग्रामीण भारत बंद करने का आह्वान किया है। कृषि कानूनों के रद्द होने के बाद किसानों ने अपना आंदोलन वापस ले लिया था। उस दौरान सरकार ने उनकी कुछ मांगों को पूरा करने का वादा किया था। किसान अब इन मांगों को मानने के लिए दबाव बनाने की तैयारी में है। तेरह फरवरी का दिल्ली चलो का नारा उनकी इसी रणनीति का हिस्सा है।
सरवण सिंह पंधेर किसान मजदूर मोर्चे का कोऑर्डिनेटर।
सर कैसी तैयारी चल रही है? कब कहाँ शुरुआत हो रही है?
तैयारी बहुत पूरे देश भर से, हर हर सूबे से, तमिलनाडु से, केरला से, बिहार से, मध्य प्रदेश से, हरियाणा से, पंजाब से, राजस्थान से, सभी पूरे प्रदेशों से किसान कल करोड़ों करोड़ कूच करेंगे। आज हम लोग यहाँ ब्यास से रवाना होकर फतेहगढ़ साहब में स्टे करेंगे, मीटिंग के बाद आगे निर्णय करेंगे।
क्या मांगे रहेंगी सर आप?
देखिए, मांगे वही है, MSP खरीद की गारंटी का कानून बना, बनाएं, डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार फसलों के दाम दें, गन्ने को भी सी टू हंड्रेड के साथ जोड़ दें और उसी के साथ जो लखीमपुर खीरी का इंसाफ मिलना चाहिए, सब केस वापस होने चाहिए, बिजली संशोधन बिल वापस लिया जाना चाहिए और पोल्यूशन एक्ट से खेती बाहर निकले, मनरेगा 200 दिन चले, 700 रुपया उनकी दिहाड़ी हो, आदिवासियों को जो संविधान की पांचवी सूची उसको लागू किया जाना चाहिए, फसली बीमा योजना सरकार अपने दम पर करे। इसी इसी तरह से जब 60 साल का किसान हो जाता है तो उनको किसान और खेत मजदूर को दस हज़ार रुपया प्रति महीना पेंशन मिलनी चाहिए। भारत विश्व व्यापार संस्था से खेती को बाहर लेकर आए, इन सब मांगों को लेकर।
ऐसी रिपोर्ट्स है कि तीन केंद्रीय मंत्रियों का एक दल सोमवार को उन किसान नेताओं के लिए प्रतिनिधिमंडल के साथ बातचीत करेगा, जो दिल्ली की ओर मार्च करने की योजना बना रहे हैं। इस बीच मार्च में शामिल होने के लिए पंजाब के विभिन्न हिस्सों से ट्रैक्टर ट्रॉली के काफिले पहले ही निकल चुके हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, अर्जुन मुंडा और नित्यानंद राय किसान नेताओं के साथ उनकी मांगों को लेकर दूसरे दौर की बातचीत करने के लिए सोमवार को चंडीगढ़ पहुँचने वाले हैं। बैठक शाम पाँच बजे सेक्टर 26 स्थित Mahatma Gandhi State Institute of Public Administration में होगी। तीनों केंद्रीय मंत्रियों के साथ किसान नेताओं की पहली बैठक आठ फरवरी को हुई थी।
किसानों के लिए घेराव को रोकने के लिए हरियाणा और पंजाब में लगने वाले सिंघू बॉर्डर पर कटीले तार लगा दिए गए हैं। सड़कों पर सीमेंट के बैरिकेड हैं। दिल्ली में गाजीपुर, टीकरी और सिंघु बॉर्डर पर भी दिल्ली पुलिस इतिहास के तौर पर तैयारी कर रही है, ताकि किसानों को दिल्ली में प्रवेश करने से रोका जा सके। गाजीपुर बॉर्डर पर पुलिस की गाड़ियां और बैरिकेड खड़े कर दिए गए हैं। सीसीटीवी और लाउडस्पीकर भी लगाए जा रहे हैं। पुलिस प्रशासन को डर है कि कहीं पश्चिम उत्तर प्रदेश के दूसरे संगठन भी इसमें शामिल ना हो जाएं। अगर ऐसा होता है तो संभव है कि दिल्ली मेरठ राजमार्ग भी बाधित हो सकता है। आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल हो वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।